सुबह बहुत खुपसूरत है वíbज़ अभी थवड़ा थवड़ा नीं में लग रहे हैं और इसको अपी हम लगव उने जगा दिया है और जिसको रेडी कर दिया है दोस्तो आज हम लोग जाने वाले हैं गिरिजामाई के मंदिर और वो बंदिर यहां का बहुत खुबसूरत मंदिर है मौसम आज का देख रहे हैं कि इतना सुवाना है कि इतना खुबसूरत मौसम है अपना प्रकास चारो तरफ पैल आ रही है बहुत प्यारी सुवा लग रहे हैं सुवा की छे बज़ने हैं और हम लोग चलते हैं आपको दर्सन करते हैं गिरिजामाई के तो दोस्तो अब हम बात करते हैं कि आखिर यहां तक पहुँचा कैसे जाएगा तो देखिए काट कोदाम तक आप ट्रेन से आ जाएगे या फिर बस से आ जाएगे वहां से आपको बस मिल जाएगी टैक्सी मिल जाएगी अगर आप बस से जाते हैं गिरिजा देवी मंदिर तो यहां की जो दूरी है वो है 72 किलो मीटर तो यहां पर आपका 80-85 रुपए जो है वो खर्चा रगेगा बस के तो रोगर आप जाते हैं तब लेकिन अगर टैक्सी से जाते हैं आपको तो 2000 रुपए खर्चा लगेगा आप जाएगी वहां पर दस्तन करके वहां पसा जाएगी मातर 2,000 रुपए में अगर 4-5 लोग जाते हैं गुरूप में तो काफी ज़्यादा खर्चा नहीं होने वाला है बहुत आसानी से आप दस्तन करके आ सकते हैं दोस्तो हम लोग पहुँच चुक हैं गिर्जामाई मंदिर के दोहर पर और आज पदर चला ह कि अंपर पंडारा होने वाला है दोस्तों तो बहुत दूर दूर से यहाँ पर सरदालू आते हैं बहुत ही ज़्यादा भक्ती भाव होती है गिर्जामाई के प्रतियाँ पर लोगों के मन में और चली देखते हैं यहाँ पर हम लोग सुरुआ से असा लग़ा है रोस्नी? अजया लग़ा है? असा लग़ा है यहाँ का नजारा दोस्तों बिलकुल अद्बूत है आप यहाँ पर गए हैं तो इस नदी में नहाने से अपने आपको बिलकुल भी नहीं रोग पाएंगे असा लग़ा है यहाँ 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 क्वार्ट जार्ट क्वार्ट पुदार्ट तो दोस्तों हम लोगों ने दर्शन के लिया है इस नान भी के लिया है और बहुत अच्छा लगा है इस मंदिर में आकर माताजी के दैसन करके वापस आये तो यहाँ पर भंडारे में दोस्तों चल ला था राजमा चावल छोले चावल कडी चावल सबजी पूडी रसगुले जलेबी हलवा चना और साधी साथ में पानी के बता से विखला जारे दो दोस्तों तो बहुत ही अच्छा और पहली बार मैंने ऐसा बंडारा देखा जिसमें इतने सारे आइटम थे उम्मिद करता हूं दोस्तों आपको यहाँ पर जरूर आने का मन करेगा तो साथियों यहाँ पर आने के लिए मैंने आपको मात्पूर जानकरी दे दी है और आप आईए यहाँ पर दसन कीजिए आपको बहुत अच्छा लगेगा और उम्मिद करता हूं कि आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा होगा अगर अच्छा लगो था हमां हमसे जुड़ जाए और आज का वीडियो यही स्माप करते दोस्तों अब हम इजादत दीजिए मिलते ह एक नए सुबा के साथ एक नए दिन के साथ धन्यवाद हमसे जुड़ने के लिए